Hello guys, welcome to my YouTube channel wow videos. और दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आया हूँ 4 सितंबर 2018 के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चन जो आज हम अपनी इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन आपको बताना है कि हाल ही में साक्षी चौधरी ने विश्व युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप में सत्तावन किलोग्राम वर्ग में कौन सा पदक जीता है। आपके ऑप्शन है ए रजत पदक, बी कांस्य पदक, सी स्वर्ण पदक या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, हाल ही में हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में, ठीक है, हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में विश्व युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप हुई है, जिसमें भारत की सत्तावन किलोग्राम वर्ग की साक्षी चौधरी ने, जो आप फोटो में देख पा रहे हैं, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। तो आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और इन्होंने फाइनल में क्रोएशिया के जो मुक्केबाज थे उनको हराकर इन्होंने फाइनल में जो है गोल्ड मेडल जीता है। साथ ही साथ जो है विश्व युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारत के लिए दो और जो है महिलाओं ने रजत पदक लेके आए हैं, जिसमें अनामिका 51 केजी में और मनीषा 64 केजी में इन्होंने भारत के लिए जो है सिल्वर मेडल जीता है। ठीक है, तो आपको इस क्वेश्चन से इतने पॉइंट्स मिल जाते हैं। चलिए देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों, आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि हाल ही में किस देश ने स्वच्छ गंगा मिशन के लिए 990 करोड़ रुपए के सॉफ्ट लोन की घोषणा की है। आपके ऑप्शन है ए रूस, बी फ्रांस, सी जर्मनी या फिर डी अमेरिका। तो दोस्तों, हाल ही में जर्मनी ने केंद्र सरकार द्वारा चलाए जा रहे स्वच्छ गंगा मिशन के लिए 990 करोड़ रुपए के सॉफ्ट लोन की घोषणा की है। तो आपका ऑप्शन इसमें सी सही हो जाएगा, जर्मनी। बाकी जो है स्वच्छ गंगा मिशन के बारे में मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में आपको बताया है कि स्वच्छ गंगा मिशन भारत सरकार द्वारा चलाई जाने वाली एक योजना है, जिसके तहत गंगा के घाटों का विकास किया जाएगा, बेहतर सीवेज सिस्टम जो है डेवलप किया जाएगा और साथ ही साथ नाले जो गंगा में गिरते हैं उनको गंगा में गिरने से रोका जाएगा और उनके लिए जो है एक प्लान तैयार किया जाएगा। ठीक है, तो आपको इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिल जाती है। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों, आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में वोडाफोन इंडिया को किस भारतीय दूरसंचार कंपनी के साथ विलय कर दिया गया है। आपके ऑप्शन है A Airtel, B B S N L, C Idea या फिर डी रिलायंस। तो दोस्तों, जैसा आप फोटो में देख पा रहे होंगे, हाल ही में वोडाफोन इंडिया को जो भारत की दूरसंचार कंपनी है आइडिया, उसके साथ विलय कर दिया गया है। तो आपका ऑप्शन इसमें सी सही हो जाएगा, आइडिया। ठीक है, अब इस कंपनी का जो नया नाम होगा वो होगा वोडाफोन आइडिया लिमिटेड। ठीक है, इन दोनों को मर्ज करने के बाद कंपनी जो का नया नाम जो है वो हो जाएगा वोडाफोन आइडिया लिमिटेड। और ये जो है दोनों एक साथ आने के बाद, ये दोनों कंपनियों के एक साथ आने के बाद 408 मिलियन सब्सक्राइबर के साथ वोडाफोन आइडिया लिमिटेड भारत की सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी बन गई है। और साथ ही साथ आपको इससे दो क्वेश्चन और जुड़े हुए हैं जो इंपॉर्टेंट आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले तो वोडाफोन आइडिया लिमिटेड के चेयरमैन कौन होंगे, तो कुमार मंगलम बिड़ला, बिड़ला जो हैं वो वोडाफोन आइडिया के लिमिटेड के चेयरमैन रहेंगे। और साथ ही साथ कंपनी ने बालेश शर्मा को जो है वोडाफोन आइडिया लिमिटेड का जो है सीईओ नियुक्त किया है। ठीक है, तो आपको दो क्वेश्चन याद रखने हैं। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में छठवें पूर्व एशियाई शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुए हैं? आपके ऑप्शन है A Vietnam, B Cambodia, C Malaysia या फिर डी सिंगापुर। तो दोस्तों हाल ही में सिंगापुर में छठवां पूर्व एशियाई शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ है, तो आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और इसमें भारत के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री, इसमें करंट में भारत के जो करंट में वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री हैं सुरेश प्रभु, ये जो है आर्थिक मंत्रियों की बैठक के साथ साथ यहाँ पे जो पंद्रहवीं भारत एशियन आर्थिक मंत्रियों की बैठक हुई है उसमें इन्होंने भाग लिया है। और इस बैठक की जो घोषणा की गई, इस बैठक में घोषणा की गई कि दो जो 2019 का आसियान भारत व्यापार सम्मेलन होगा वो मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में होगा। ठीक है, तो इससे एक क्वेश्चन और आपका बन जाता है कि 2019 का भारत एशियन व्यापार सम्मेलन कहाँ पर होगा? तो मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में। ठीक है, तो आपको इस क्वेश्चन से इतने पॉइंट्स मिल जाते हैं। चलिए देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में भारतीय मौसम विभाग ने किस राज्य में स्वचालित मौसम स्टेशन स्थापित करने का निर्णय लिया है? आपके ऑप्शन है A Jammu Kashmir, B Himachal Pradesh, C Punjab या फिर डी उत्तराखंड। तो दोस्तों हाल ही में भारतीय मौसम विभाग ने जो है हिमाचल प्रदेश में नए स्वचालित मौसम स्टेशन स्थापित करने का निर्णय लिया है। तो इसमें आपका ऑप्शन दोस्तों बी सही हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश। अभी जो है स्वचालित मौसम स्टेशन जो है क्यों स्थापित किए जाएंगे, तो मैं आपको इसका रीजन बताता हूँ। जो हिमाचल प्रदेश में हिमस्खलन और भूस्खलन के पूर्वानुमान के लिए राज्य में तीन जो है डोलर रडार और कई बर्फ गेजर्स और स्वचालित जो है स्वचालित मौसम स्टेशन स्थापित किए जाएंगे। और जो ये तीन डोलर रडार जो स्थापित किए जाएंगे वो राज्य की जो है जिले जो है शिमला, चंबा और कुल्लू, इन तीन जगहों पर ये रडार 2019 तक में स्थापित किए जाएंगे। ठीक है, तो आपको इस क्वेश्चन से इतनी पॉइंट्स मिल जाते हैं। चलिए देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में आर माधवन को किस कंपनी का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन है A B H E L, Bharat heavy electrical limited, इसका फुल फॉर्म है। साथ में ऑप्शन बी आपका है B E L, Bharat electronics limited, option C आपका H A L, Hindustan aeronautic limited और ऑप्शन डी आपका है एन टी पी सी। तो दोस्तों हाल ही में आर माधवन को एच ए एल का पाँच वर्ष के लिए अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। तो आपका ऑप्शन इसमें सी सही हो जाएगा, एच ए एल। ठीक है, अब इससे पहले जो है आर माधवन जो थे वो लखनऊ में एच ए एल में सहायक उपकरण विभाग का नेतृत्व कर रहे थे और जिसके बाद इन्हें कंपनी का अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक नियुक्त किया जा चुका है। साथ ही साथ जो है अब बात कर लेते हैं एच एल के बारे में, कुछ पॉइंट्स हैं। तो सबसे पहले तो आपको एच एल का फुल फॉर्म पता होना चाहिए, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, ये है एच एल का फुल फॉर्म। और इसकी स्थापना हुई थी 1940 में, तब इसका नाम था हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट और बाद में 1964 में इसका नाम बदलकर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कर दिया गया। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है बेंगलोर में। ठीक है, तो इतने सारे पॉइंट्स थे इस क्वेश्चन से, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं, आप जो है आप ध्यान दीजिएगा। तो इतने पॉइंट्स आपको मिल जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
दोस्तों इसका नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में शहरी क्षेत्र में भीड़ और प्रदूषण को कम करने के लिए किसके द्वारा दिल्ली मोबिलियो साइक्लोथॉन आयोजित की गई है? आपके ऑप्शन है ए पर्यावरण मंत्रालय, बी नीति आयोग, सी दिल्ली सरकार या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हाल ही में गृह मामलों के राज्य मंत्री किरेन रिजिजू ने नई दिल्ली में दिल्ली मोबिलियो जो है दिल्ली मोबिलियो साइक्लोथॉन का जो है उद्घाटन किया है। तो इसमें आपका ऑप्शन जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा बी नीति आयोग। ठीक है, तो ये नीति आयोग द्वारा आयोजित किया गया है। साथ ही साथ 9 किलोमीटर लंबी इस साइक्लोथॉन का उद्देश्य है शहरी क्षेत्रों में भीड़ और प्रदूषण को कम करना, जिसके लिए पब्लिक में अवेयरनेस फैलाना। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से आपको इतने पॉइंट्स मिल जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि अट्ठारहवें एशियाई खेलों की सबसे मूल्यवान खिलाड़ी इके रिक्को को किस देश की हैं? आप जो फोटो में देख पा रहे होंगे ये यही हाल ही में अट्ठारहवें एशियन गेम्स जो इंडोनेशिया के जकार्ता में हुए हैं उनमें उसमें इन्हें जो है सबसे मूल्यवान खिलाड़ी के रूप में पचास हज़ार डॉलर की पुरस्कार राशि दी गई है और साथ ही साथ यह पुरस्कार जीतने वाली ये पहली महिला हो गई हैं एशियाई खेलों में जो है, और ये आती हैं जापान से। तो इसमें आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, जापान। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और ये जापान की हैं और जो जिन सबसे और इन जो किस खेल से संबंधित है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये जो है जापान की एक प्रोफेशनलिस्ट स्विमर है। ठीक है, और इन्होंने जो है इसमें जो है एशियन गेम्स में छः गोल्ड मेडल जीते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में union textile minister Smriti Irani ने कहाँ पर डिजिटल गांव, आपको ध्यान रखना है कि डिजिटल गांव का उद्घाटन किया है। A Uttar Pradesh, B Madhya Pradesh, C Bihar या फिर डी उड़ीसा। तो दोस्तों हाल ही में union textile minister Smriti Irani ने उत्तर प्रदेश के रायबरेली जिले में डिजिटल गांव का उद्घाटन किया है। तो इसमें आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। अब इसके तहत गाँवों में 206 कार्यक्रम उपलब्ध कराए जाएंगे, जिस जिसमें जो है वाईफाई चौपाल, एलईडी बल्ब वितरण, सैनिटरी पैड वितरण और पीएम डिजिटल साक्षरता पहल शामिल है। ठीक है, तो आपको इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिल जाती है। चलिए देख लेते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में भारत में पहली बार यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल अपनी सामान्य मीटिंग कहाँ आयोजित करेगी? आपके ऑप्शन है ए नई दिल्ली, बी चेन्नई, सी मुंबई या फिर डी हैदराबाद। तो दोस्तों जो है हाल ही में यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल भारत में अपनी पहली मीटिंग दो दिवसीय जो सम्मेलन है वो तीन सितंबर को मुंबई में आयोजित होगा। तो आपका ऑप्शन इसमें जो है सही हो जाएगा सी मुंबई। ठीक है, अब ये जो मीटिंग होगी आपको इसका सब्जेक्ट पता होना चाहिए कि किस मुद्दे पर बात होगी। तो ये जो मुद्दा है उसका नाम है US and India connecting our future. ठीक है, US and India connecting our future ये सब्जेक्ट होगा इस सम्मेलन का। और साथ ही साथ आपको मैं यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल के बारे में कुछ पॉइंट बताता हूँ। तो ये जो है अमेरिका की नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी स्थापना हुई थी 1975 में। ठीक है, 1975 में जो है अमेरिका की ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और इसकी जो स्थापना हुई थी 1975 में, और इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी जो कि अमेरिका में है। और साथ ही साथ जो इसकी करंट चेयरमैन है उनका नाम है निशा देसाई बिस्वाल, ठीक है, Nisha Desai Biswal US India business council की करंट में चेयरमैन है। तो आपको इस क्वेश्चन से इतने पॉइंट मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों आज की वीडियो से इतना ही। मैं अगर UNACADEMY पे भी पढ़ाता हूँ तो आप दिए गए लिंक पे मुझे UNACADEMY फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि अगली कोई भी वीडियो आए तो आपको इसको नोटिफिकेशन मिल जाए। और बाकी मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।